नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है शरद पूर्णिमा के दिन सिर्फ एक दीपक जलाकर किस प्रकार आप जो है अपने जीवन में खुशहाली, यश, मान सम्मान और सबसे बड़ी बात जो है धन का आगमन शुरू कर सकते हैं। आपका कोई भी ग्रह आपसे रूठा हुआ, परंतु अगर आप शरद पूर्णिमा पर एक दीपक जला लेते हैं तो आपके जीवन में धन का मार्ग अपने आप ही खुलता है। अश्विन महीने की पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा कहते हैं। भारत के कई हिस्सों में से कोजागर पूर्णिमा भी कहा जाता है। मान्यता है इस रात माता लक्ष्मी अपने भक्तों को जो है खोजती हैं, देखती हैं किनके घर पर उनकी पूजा पाठ हो रही है और वो जो है उन पर धन बरसाती हैं। शरद पूर्णिमा की रात जो है दिवाली से ज़्यादा अहम होती है, बहुत मायने होते हैं इसके। जो भी लक्ष्मी देवी के भक्त हैं, जो माता लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं, उनके लिए शरद पूर्णिमा जो है एक अमृत बरसाने वाली रात होती है। दूसरा, दिवाली से भी ज़्यादा जो है इस दिन आप जो है पूजा पाठ करके माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं, क्योंकि इस रात स्वयं माता लक्ष्मी अपने भक्तों को संपत्ति देने के लिए आती हैं। ज्योतिष और तंत्र शास्त्र में ख़ास तौर पर शरद पूर्णिमा का बहुत ही विशेष महत्व रखा जाता है। जो भी माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं इस दिन, यानी हमें शरद पूर्णिमा के दिन जो है माता लक्ष्मी की पूजा पाठ अपने घर पर ज़रूर करनी चाहिए। सबसे पहले माता लक्ष्मी की अगर पूजा करते हैं तो क्या फ़ायदे होते हैं सभी को पता है, धन लाभ होता है, परंतु धन संपत्ति की देवी है माता लक्ष्मी, माना जाता है समुद्र से इनका जन्म हुआ है तथा श्री विष्णु से इनका विवाह हुआ था। इनकी पूजा से धन की प्राप्ति होती है, वैभव की प्राप्ति होती है। अगर लक्ष्मी जी रूठ जाएं तो घोर दरिद्रता का सामना करना पड़ता है, कर्ज आ जाते हैं, पैसे डूबने लगते हैं, कोई आपका पैसा ले लेता है और वो वापस नहीं करता है, मुकदमेबाजी चलने लगती है, समाज में मान सम्मान खोने लगता है और सबसे बड़ी बात आपकी जो सुंदरता है वो कम होने लगती है। ज्योतिष में अगर देखा जाए तो शुक्र ग्रह से इनका संबंध जोड़कर देखा गया है। इनकी पूजा पाठ से ना केवल पति पत्नी के रिश्तों में बहुत ज़्यादा प्रेम बढ़ने लगता है, क्योंकि अगर लक्ष्मी जी आपसे रूठती हैं तो सबसे पहला जो है पति पत्नी के रिश्ते पे इसका असर देखा जाता है, क्योंकि दाम्पत्य जीवन को सुखमय भी माता लक्ष्मी की कृपा से बनाया जाता है। इनकी पूजा से ना केवल धन, यश, नाम की प्राप्ति होती है, बेहतर दाम्पत्य जीवन होता है। साथ ही साथ शरद पूर्णिमा पर अगर माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर लेते हैं और ख़ास तौर पर अगर आप उस दिन गुलाबी रंग के या सफ़ेद रंग के वस्त्र पहनकर उनकी पूजा पाठ करते हैं तो आपका सौंदर्य बढ़ता है, आप में वशीकरण की शक्ति बढ़ती है। मध्य रात्रि का समय जो है माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए उत्तम माना जाता है, ख़ास तौर पर शरद पूर्णिमा वाले दिन। ऐसा कहा जाता है माता रानी इस दिन अपने हाथों से धन बरसाती हैं। तो आपको किस प्रकार की पूजा करनी है? आपको जो है माता लक्ष्मी की ऐसी तस्वीर की पूजा करनी है जिस पर वो जो गुलाबी कमल है उस पर बैठी हुई हो, साथ ही साथ उनके हाथ से धन बरस रहा हो। जैसे आप पिक्चर में देख रहे हैं, ऐसी ही मिलती जुलती तस्वीर जो है आपको अपने घर में रखनी है। माँ लक्ष्मी को गुलाबी पुष्प विशेष कर जो है कमल अर्पित किया जाता है, जो सर्वोत्तम माना जाता है। कमल की इन्हीं वजहों से नहीं मिलता है तो लाल पुष्प, जासोन के फूल और लाल गुलाब आप जो है इन्हें अर्पित कर सकते हैं। माता लक्ष्मी के मंत्रों का जाप जो है हमें स्फटिक की माला से करना चाहिए, जो कि बहुत प्रभावशाली माना जाता है और इसका रिजल्ट जो है आपको बहुत जल्दी मिलने लगता है। शरद पूर्णिमा पर माता की उपासना करने से आपके जीवन में सभी प्रकार की समस्याओं का निदान होता है। आपको जो है माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अखंड ज्योति जलानी है इस दिन। अखंड ज्योति किस प्रकार जलाएंगे आप? सबसे पहले मेरे भाइयों और बहनों, आपको ये समझना होगा कि दीपक या जो अखंड ज्योति होती है उसके जलने से आपके जीवन में आपको सफलताओं की प्राप्ति होती है। अखंड ज्योति जलाना पूजा में विशेष महत्व रखता है। कोई भी पूजा बिना दीपक के अधूरी मानी जाती है। माना जाता है कि घर की नेगेटिव एनर्जी को जहाँ दूर करता है, वहीं आपके जीवन में देवी देवताओं का वास भी करता है। परंतु आपके घर पर अगर भगवान की तस्वीर या मूर्ति है तो इस बात का ध्यान देना चाहिए कि जब हम मूर्ति रहते हैं, जैसे सभी को नियम पता है कि अखंडित नहीं होनी चाहिए, सेम उसी प्रकार से आपका दीपक जो होता है वो भी खंडित नहीं होना चाहिए, यानी कहीं से टूटा फूटा ना हो, कलर ना उसका उतरा हुआ हो या बहुत पुराना ना हो, जला हुआ ना हो, इस बात का ध्यान रखें। ख़ास तौर पर अगर माता लक्ष्मी की आप पूजा पाठ कर रहे हैं, गणेश जी की पूजा पाठ कर रहे हैं, माता सरस्वती की पूजा पाठ कर रहे हैं, तो इन बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। अन्यथा बहुत जल्दी जो है ये देवी देवता आपकी पूजा को नकार सकते हैं, यानी कि आपकी पूजा पाठ जो है पूर्ण नहीं मानी जाएगी। तेल का दीपक जो है सदैव आपके कष्टों और समस्याओं के निवारण के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वहीं अगर आप घी का दीपक जलाते हैं तो आपकी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है, सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। ऐसा माना जाता है गाय के घी का दीपक जो लोग डेली नियम से जलाते हैं उनके घर पर सदैव जो है वैभव बढ़ता है, सुख समृद्धि बढ़ती है। शरद पूर्णिमा पर भी आपको गाय के घी का दीपक ही अपने घर पर जलाना है, क्योंकि जो गाय का दूध होता है ऐसा माना जाता है उसमें महालक्ष्मी का वास होता है। महालक्ष्मी यानी अष्टलक्ष्मी का वास होता है। जब हम वो दूध या उनका जो घी होता है गाय का, वो अपनी पूजा में प्रयोग लाते हैं, तब आपके जीवन में अपने आप ही नकारात्मकता बाहर जाती है तथा माता लक्ष्मी की कृपा अपने आप ही बनने लगती है। आप चाहे कोई मंत्र उच्चारण ना करें, कोई यज्ञ ना करें, पूजा पाठ ना करें, परंतु अगर नियम से आप जो है गाय के घी का दीपक अपने घर पर जलाते हैं और जैसे मैंने कहा एक दीपक तेल का और एक दीपक दीपक जो है गाय का जलाते हैं, तो तेल का दीपक जो है आपके कष्टों और समस्याओं के निवारण के लिए लगाया जाएगा तथा घी का दीपक जो होगा आपके जीवन में सुख समृद्धि के लिए जलाया जाएगा। अब कैसे जलाना है? घी का दीपक हमेशा अपने दाहिने हाथ की तरफ आपको रखना है, तेल का दीपक जो है हमेशा अपने बाएं बाहिने हाथ की तरफ आपको रखना है। शरद पूर्णिमा वाले दिन जब आप पूजा करेंगे या घर के मंदिर में आप पूजा करेंगे तब ईशान कोण में अगर आपका मंदिर होगा तो बहुत ही शुभ माना जाएगा, ऐसा माना जाता है। यहाँ पर अगर आप दीपक जलाते हैं और जो दीपक की लौ हो वो पूर्व दिशा की ओर हो और उत्तर दिशा की ओर हो तो बहुत ही शुभ होता है, क्योंकि उत्तर दिशा जो है माता लक्ष्मी की दिशा मानी जाती है। इस दिन अगर आप शरद पूर्णिमा वाले दिन उत्तर दिशा की ओर चांद को देखते हुए दोनों हाथ फैलाकर दीपक, जैसे आपने दीपक जलाया है, उसके बाद आरती करी है चंद्रमा की, और अपने दोनों हाथ आपने थोड़ी देर आसमान की तरफ करने हैं तथा माता रानी से एक प्रकार से विनती करनी है कि हे माता रानी, आप हमारे घर पर विराजमान हो, हमारे सभी कष्टों को हरें, हमारे जीवन में सुख समृद्धि का वास करें, हमारे जीवन में धन की जो कमी है उसे दूर करें। तथा 15 मिनट तक आप जो है शरद पूर्णिमा के चांद को देखते रहें। आप देखेंगे आपके जीवन में जो है अपने आप ही माता लक्ष्मी की कृपा बनने लगेगी। तथा शरद पूर्णिमा वाले दिन आपको अखंड ज्योति जलानी है, घी की या तेल की। अगर घी की ज्योति नहीं जला सकते हैं तो तेल की ज्योति जलाएंगे और तेल जो है माता लक्ष्मी की पूजा पाठ में मूंगफली के तेल की जो है आपको लौ जलानी है। दीपक जो होगा वो रुई का नहीं जलाना है। आप चाहें तो जो हम रोली बांधते हैं अपने हाथ में लाल रंग की, या जो लाल रंग की बाती आती है विशेषकर लक्ष्मी पूजा के लिए आती है, वो आपको आसानी से मिल जाएगी, बहुत महंगी भी नहीं आती है वो, तो आप उसी से जो है अखंड ज्योति जलाएंगे। अखंड ज्योति बुझनी नहीं चाहिए रात के समय में, इस बात का ध्यान रखें। 9 बजे से लेकर रात को 12 बजे तक का जो समय होता है शरद पूर्णिमा पर माता लक्ष्मी की पूजा के लिए बहुत शुभदायक माना जाता है। इस समय पर आप सिर्फ दीपक जलाकर माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए उनकी आरती, उनकी स्तुति कर सकती हैं, उनकी चालीसा कर सकती हैं। कोई पूजा पाठ नहीं आती, सिर्फ अखंड ज्योति जलाइए, माता लक्ष्मी से कृपा मांगिए। शरद पूर्णिमा के चांद को देखते हुए खास तौर पर महिलाओं से ही कहूँगी मैं, 15 मिनट तक ज़रूर देखें, आपका सौंदर्य भी बढ़ेगा, आपके पति का प्रेम भी आपको मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कि आपकी किसी से प्रेम विवाह हो, तब उनका स्मरण करते हुए चांद को देखते हुए मांग अगर आप अपनी मनोकामना कहते हैं तो वो भी बहुत आसानी से आपकी पूर्ण हो जाती है। शरद पूर्णिमा जैसे मैंने कहा दिवाली से भी ज़्यादा अहम मानी जाती है घर में लक्ष्मी जी के स्थायी निवास के लिए। पूर्णिमा की शाम से लेकर सुबह तक अखंड ज्योति जो आप जलाएंगे तो ऐसा माना जाता है चंद्रलोक से दीप, लक्ष्मी दीप जो आपने जलाया है उसी रूप में जो है माता लक्ष्मी उसी अखंड ज्योति की रोशनी से खींची चली आती हैं आपके घर पर। लक्ष्मी जी के तांत्रिक उपायों को भी इस दिन पूर्ण किया जाता है। आप गृहस्थ जीवन में हैं तो कैसे करेंगे, बहुत आसान सा उपाय आपको बता देती हूँ। छोटा नारियल, जिसे लघु नारियल कहा जाता है, पूजा करने के लिए उसे पूजा स्थान पर स्थापित करें। सिंदूर से जो है उस पर स्वास्तिक बनाएं।
अष्टलक्ष्मी पर आठ कमल अर्पित कर कर जो है महालक्ष्मी का मंत्रों का जाप करें। माँ लक्ष्मी निर्धनों के जीवन में भी इस उपाय से प्रवेश कर देती है। जो लघु नारियल होगा बाद में किसी भी लाल कपड़े में बांधकर उसे अपनी तिजोरी, अपने पर्स या अपनी ऐसी जगह पर रख लें जहाँ सोना चांदी आप रखते हैं। पर्स में इसलिए नहीं कहूँगी क्योंकि पर्स जो है कई बार चमड़े का होता है, हम इसे वॉशरूम में भी कई बार जब हम मॉल वगैरह जाते हैं, कहीं और जाते हैं तो ले जाते हैं साथ में, तो आप पर्स में ना रखें। आप जो है अपने घर की तिजोरी में या ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर आप धन का धन संभाल कर रखते हैं। वहीं इस दिन दक्षिणावर्ती शंख में माँ लक्ष्मी का अभिषेक करें, धूप दीप फूल से पूजा करें। दक्षिणावर्ती शंख भी पूर्णिमा के दिन जो है साक्षात प्रकट हुआ था, ऐसा माना जाता है। इस दिन अगर इस शंख की पूजा करते हैं तो आपके जीवन में माता रानी अपने आप ही प्रवेश करने लगती हैं। शरद पूर्णिमा वाले दिन आप खीर किस प्रकार की बनाएंगे? सब कहते हैं इस दिन खीर जो है इसमें अमृत बरसता है, परंतु कई लोग जो है उन्हें ज्ञान नहीं होता है कि खीर किस चीज़ की बनानी है, क्योंकि ये भी बहुत अहम होता है कि माता लक्ष्मी को जब हम खीर का भोग लगाते हैं तो किस प्रकार की खीर होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो मेरे भाइयों और बहनों, शरद पूर्णिमा में महालक्ष्मी को खीर जो है छुहारे की खीर, मेवे की खीर का भोग लगाना चाहिए। साथ ही साथ ये गाय के दूध से ही बनी हुई होनी चाहिए, क्योंकि मैंने जैसे आपको पहले बताया गाय के दूध में महालक्ष्मी का वास होता है, इसलिए इन्हें खीर बहुत प्रिय होती है। खीर में केसर ज़रूर मिलाएं, केसर नहीं मिला सकते हैं आप तो इस बात का ध्यान रखें आपको किशमिश बिल्कुल नहीं मिलाने हैं। खीर जो है शक्कर पूर्ण रूप से सफ़ेद होनी चाहिए तथा अगर आपके घर पे मिश्री है तो मिश्री से ही खीर बनाएं, ऐसा माना जाता है। मिश्री माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय होती है। साथ ही साथ मेरी बहनों को मैं एक बात और बताऊंगी, जो भी चाहती हैं उनके पति पत्नी के जो रिश्ते हैं वो बहुत अच्छे हो जाएं, सास ससुर से संबंध बहुत अच्छे हो जाएं या परिवार में उनका मान सम्मान हो, तो शरद पूर्णिमा वाले दिन आप एक छोटी सी कटोरी में, प्लास्टिक की नहीं होनी चाहिए, कांच की नहीं होनी चाहिए, आप तांबे की ले सकते हैं, आप पीतल की ले सकते हैं, चांदी की सर्वश्रेष्ठ मानी जाएगी, चांदी की नहीं है तो आप तांबे और पीतल की कटोरी का भी उपयोग में जो है आप ला सकते हैं, परंतु प्लास्टिक और कांच की कटोरी का जो उपयोग है लक्ष्मी पूजा में हमें बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इस दिन शहद का भोग माता लक्ष्मी को ज़रूर लगाएं आप, आप देखेंगे आपके जीवन में सौंदर्य की प्राप्ति होगी, प्रेम की प्राप्ति होगी, साथ ही साथ आपका मान सम्मान जो है बहुत बढ़ने लगेगा। शरद पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी की पूजा पर जो जब हम पूजा करते हैं तो माता लक्ष्मी की तस्वीर पर हमें केसर का तिलक ज़रूर लगाना चाहिए। साथ ही साथ अगर आपको चंदन का इत्र मिलता है तो केसर और चंदन के इत्र को मिलाकर माता लक्ष्मी को जो है तिलक लगाएं। साथ ही साथ आप ये जो माता लक्ष्मी के चरणों से तिलक लेकर, मतलब जब आप उनके पैरों पर भी तिलक लगाएंगे तो ये तिलक जो है अपने माथे पर ज़रूर लगाएं।
ऐसा माना जाता है इस उपाय से कुंडली में चाहे कोई भी खराब योग बन रहा हो, वह योग जो है माता लक्ष्मी अपने भक्तों के जीवन में सुधारती हैं तथा उनके जीवन में उन्हें ऐश्वर्य प्रदान करती हैं। बहुत छोटा सा उपाय है, इस दिन आपको ज़रूर करना चाहिए। साथ ही साथ शरद पूर्णिमा वाले दिन तांबे के बर्तन में आप कुछ भी भरकर जो है दान स्वरूप ब्राह्मण को दान करें। दक्षिणा में आप जो है कुछ भी दे सकते हैं, ये आपको अक्षय पुण्य की प्राप्ति करवाता है। धन लाभ के प्रबल संभावनाएं बनने लगती है। इस दिन ब्राह्मणों को kheer, कपड़े आदि का दान करना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। अगर तांबे के पात्र में जो kheer हमने पहले बनाई थी, छुआरे की kheer या केसर की kheer, अगर वो भी भरकर आप ब्राह्मण ब्राह्मणी को देते हैं तो आपके जीवन में आपको बहुत ही ज़्यादा धन के योग बनते हैं, व्यापार बहुत बढ़ने लगता है, साथ ही साथ सुखों की प्राप्ति होती है। इसके अलावा धन की कामना कर रहे हैं तो व्यक्ति को जो शरद पूर्णिमा के दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाहर दोनों ओर जो है दीपक ज़रूर लगाना चाहिए। आप जो है अगर दीपक जलाते हैं तो कोई भी मनोकामना हो आपकी वो मनोकामना पूर्ण होती है। घर के आंगन में भी दीपक लगाएं, दीपक रात भर बुझना नहीं चाहिए, ऐसी व्यवस्था कर दे तो माता लक्ष्मी अपने आप ही आपके द्वार पर चली आएंगी तथा आपको बहुत सा धन लाभ देकर जाएंगी। तो भाइयों और बहनों, शरद पूर्णिमा पे आप एक दीपक जलाकर भी अपने जीवन में जो है सुखों का वास कर सकते हैं। मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों, जय माता दी।